Hello viewers and welcome back to DM Bhatt Group Tuition, a place for all the RAnkers. तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे लास्ट लेक्चर में हमने यूनिट नंबर फोर को कंप्लीट किया था, जिसका नाम था एट द थिएटर ठीक है? अगर आप मेरे उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है तो अगर आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। तो आज हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और आज हम जो यूनिट नंबर फाइव है हमारा the tiger's claw उसको शुरू करेंगे। ये जो चैप्टर है उसमें हमें क्वेश्चन आंसर्स भी दिए गए हैं तो मैं वो सारे क्वेश्चन आंसर्स भी आपको सॉल्व करवा दूँगी, ठीक है? तो चलिए आज मूव ऑन करते हैं unit number five tiger's claw की तरफ। तो यहाँ पे लिखा गया है the tiger's claw. Tiger's claw का मतलब होता है शेर के पंजे। शेर के पंजे जैसा कि आपने देखा होगा काफ़ी ज़्यादा नुकीले होते हैं। देखिए आपको फ़ोटो में दिखाया गया होगा यहाँ पे, ठीक है। तो शेर के पंजे काफ़ी नुकीले होते हैं और काफ़ी खतरनाक होते हैं, जिससे सभी को डर लगता है। तो चलिए देखते हैं कि क्या ये शेर के पंजे पे स्टोरी बेस्ड है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक्टिविटी वन दी गई है। Imagine the following situations, write down what you would do, share your points with your teacher and classmates. तो यहाँ पे हमें कुछ सिचुएशंस दी गई है और हमें वहाँ पे लिखना है कि इस इन सिचुएशन को अगर हम फेस करते हैं तो हम इनसे कैसे बाहर आएंगे और हम इसे कैसे फेस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ सिचुएशन दी गई है, उसके बारे में हम आज बात करेंगे। तो फर्स्ट नंबर में हमें दिया गया है you are sitting in the garden on a bench, यानी कि आप एक गार्डन में एक बेंच जो है वहाँ पे बैठे हुए हो, वॉचिंग द चिल्ड्रन प्लेइंग, और आप देख रहे हो कि कैसे जो छोटे बच्चे हैं वो खेल रहे हैं गार्डन में। You look up and this is what you see. यहाँ पे आपको एक स्नेक की फ़ोटो दिखाई गई है। यहाँ पे बोला गया है आप गार्डन में बैठे हो, आप बच्चों को खेलते हुए देख रहे हो, पर आपको जैसे ही आप ऊपर देखते हो, थोड़ा थोड़ा अपने आसपास देखते हो तो आपको स्नेक नज़र आता है। तो आप, आप क्या करोगे? तो अब आपके जो भी व्यू पॉइंट्स हैं वो आप यहाँ पे लिख सकते हो। मैं मेरा व्यू पॉइंट एक बार आपको सुना देती हूँ। As soon as I see the snake with a raised hood, I have a strong feeling to run away. I am too afraid to think further, so first of all, a scream escapes my mouth and I start running. The children who are playing also run. The snake starts following me. Suddenly, a thought strikes my mind and I climb up the nearest tree, gathering all my courage. ठीक है, तो ये मैंने जो मेरा व्यू पॉइंट था वो आपको बता दिया। आपका जो व्यू पॉइंट है वो आप लिख सकते हो यहाँ पे। चलिए अब सेकंड नंबर पे मूव ऑन करते हैं। You are bending and looking under the bed, helping your grandfather find his sandals. This is what jumps over your hand. तो यहाँ पे होता ये है कि आप जो है अपने जो ग्रैंडफादर है उनकी जो स्लीपर्स होती हैं, यानी कि उनके जो सैंडल्स होते हैं वो ढूंढने के लिए आप नीचे झुके हो। बेड, बेड के नीचे आपने देखा और एक चूहा जो है वो आप पे जंप करता है। तो उस सिचुएशन में क्या होगा आपके साथ, आपको अपना व्यू पॉइंट लिखना है। मैं अपना व्यू पॉइंट एक बार आपको बता देती हूँ English में।
I get startled as a rat jumps over my hand. Soon I follow it. I try to find out where it has gone. I take up a stick and knock with it here and there, if in case it comes out. I wanted to drive it out of the house. तो ये जो था मेरा व्यू पॉइंट था, मैंने आपको बता दिया। आप अपना व्यू पॉइंट अपनी तरीके से लिख सकते हो। मैंने जस्ट फॉर एग्जांपल अपना व्यू पॉइंट जो है आपको बता दिया ताकि आपको लिखने में आसानी रहे। थर्ड नंबर में हमें दिया गया है, you are washing your hands, suddenly a large number of cockroaches came out of the drain. अब यहाँ पे बोला गया है कि आप अपने हाथ जो है धो रहे हो और एकदम से ही सडनली एकाएक ही बहुत ही ज़्यादा कॉकरोच जो होते हैं वो जो ड्रेन होती है उसमें से बाहर निकल के आते हैं। तो इस सिचुएशन में आप क्या करोगे, मेरा व्यू पॉइंट मैं एक बार शेयर कर लेती हूँ। In the case I don't get scared, I know that cockroaches are harmless, so I bring a bucket with a lid and a little large cloth. I suddenly cover them with the cloth and then pick them up all together under the cloth and put them in the bucket. If in case one or two escape, I would chase them, pick them up and drop them in the bucket. Then I will close the lid. ठीक है, तो मेरा व्यू पॉइंट मैंने आपको बता दिया कि अगर मेरे साथ ये सिचुएशन होती है तो मैं क्या करूँगी। पर अगर आपको डर लगता है कॉकरोचेस से, आप कुछ और लिखना चाहते हो तो आप अपना व्यू पॉइंट भी यहाँ पे लिख सकते हो। ठीक है, चलिए अब फोर्थ नंबर और लास्ट नंबर जो है उस पर मूव ऑन करते हैं। You are alone at home, you hear the door creak and see him. आप घर पे अकेले हो और आपको कुछ दरवाजे के खुलने की आवाज़ आती है और आपको दिखाई देता है एक चोर। ठीक है, तो उसमें आप क्या करोगे, मैं मेरा व्यू पॉइंट आपको बता देती हूँ ताकि आपको लिखने में आसानी रहे English में। If I am alone and from the gap in the door if I see a thief, I would be very alert, यानी कि मैं एकदम से ही अलर्ट हो जाऊंगी। I will not be scared, but मैं डरूंगी नहीं। I will check thoroughly that the entrance to my house is blotted, bolted. Then soon I will ring up my neighbors secretly so that they come out and catch him. I will also ring up police so that he, he would be caught red-handed. I will do all these things courageously. ठीक है, तो मैं क्या करूँगी कि मैं ज-, जैसे ही मुझे चोर दिखता है तो मैं पहले तो अपने नेबर्स को कॉल कर दूँगी और नेबर्स को कॉल करने के बाद मैं पुलिसमैन को भी कॉल कर दूँगी। तो यहाँ पे मैंने जो मैं करती वो मैंने लिखा है, आप, आप, आप जो करना चाहोगे इस सिचुएशन में वो आप लिख सकते हो। ठीक है, चलिए अब दूसरी एक्टिविटी पे मूव ऑन करते हैं। चलिए तो अब हम शुरू करते हैं activity number two, the tiger's claw part one. शेर के पंजे नाम की जो हमारी स्टोरी है उसका पार्ट वन अब हम स्टार्ट करते हैं।
I opened my eyes and saw at the door a tiger pushing himself in. अब हुआ क्या कि ये जो हमारे लेखक थे वो देखते हैं डोर की तरफ और उन्होंने देखा कि एक टाइगर जो है, एक शेर है, वो खुद को अंदर लाने की कोशिश कर रहा है, वो खुद को अंदर धकेल रहा है। It was a muddled moment for me, not being sure whether the dream was continuing or whether I was awake. अब यहाँ पे हुआ क्या कि वो जो लेखक थे उनके लिए ये काफ़ी अव्यवस्थित सिचुएशन थी। मडल्ड यानी कि कोई चीज़ अगर आपको अव्यवस्थित लगती है या फिर किसी चीज़ से आप घबरा जाते हो तो उसे ही मडल्ड मोमेंट बोलते हैं। Not being sure whether the dream was continuing or whether I was awake. तो यहाँ पे जो हमारे लेखक थे वो श्योर नहीं थे कि उनका जो ड्रीम है वो कंटिन्यू कर रहा है या फिर वो सही में जग गए हैं और वो सपना नहीं देख रहे। तो यानी कि सपने और हकीकत के बीच में यहाँ पे हमारे जो लेखक हैं उनको काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रहा था। I at first thought it was my friend the station master who was coming in. यहाँ पे जो हमारे लेखक थे उनको सबसे पहले तो ऐसा लगा कि उनके जो दोस्त थे स्टेशन मास्टर वो अंदर आने की कोशिश कर रहे थे। But my dream had fully prepared my mind. पर हुआ क्या कि मुझे जल्द ही पता चल गया कि ये कोई सपना नहीं, ये हकीकत में ही कोई शेर खुद को अंदर लाने की कोशिश कर रहा है, कोई शेर मेरे डोर में से अंदर आने की कोशिश कर रहा है। I saw the thing clearly against the starlit sky, tail wagging, rolling and above all his terrible eyes gleaming through the dark. अब यहाँ पे जो हमारे लेखक थे वो क्लियरली देख पा रहे थे स्टारलेट स्काई। स्टारलेट स्काई का मतलब होता है तारों से प्रकाशित जो आकाश होता है उसी को हम स्टारलेट स्काई बोलते हैं। तो हमारे जो लेखक थे वो क्लियरली देख पा रहे थे एक बड़ा सा जानवर जो अपनी जो टेल था, अपनी पूंछ था, वो हिला रहा था और वो गुर्रा रहा था। अपनी वो शेर की आवाज़ सुनी होगी, एक पर्टिकुलर टाइप की शेर आवाज़ कर रहा है। देखिए यहाँ पे आप सुन पा रहे होंगे growling. And above all his terrible eyes gleaming through the dark. और इन सबसे बढ़कर उसकी जो खतरनाक आँखें थी, जो ग्लीमिंग आँखें थी, चमचमाती आँखें थी, वो डार्क में से काफ़ी सही तरीके से दिख रही थी। I understood the fertilizer company would have to manage without my lectures from the following day. अब हमारे जो लेखक थे वो बोलते हैं कि मैं जिस फर्टिलाइज़र कंपनी में काम कर रहा हूँ अभी, उसको शायद आगे से मेरे लेक्चर के बिना ही काम चलाना पड़ेगा। The tiger himself was rather startled by the noise of the chair and stood hesitating. अब यहाँ पे हुआ ऐसा कि हमारा जो शेर था वो थोड़ा सा चौंक जाता है वो चेयर की जो क्लैटरिंग आवाज़ होती है ना उसके कारण। आपने देखा होगा कि कई जो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं वो काफ़ी जो चेयर और ये जो फर्नीचर पीसेस होते हैं उनसे कभी-कभी डरते हैं। तो यहाँ पे भी वही चीज़ हुई कि वो जो टाइगर था वो थोड़ा सा चौंक जाता है, थोड़ा सा सतर्क हो जाता है क्योंकि उस, उसको थोड़ी सी चेयर की जो आवाज़ है वो सुनाई देती है।
He saw me quite clearly in my corner and he seemed to be telling himself my dinner is there ready but let me first know what this clattering noise is about. अब यहाँ पे हुआ क्या कि जो हमारे टाइगर थे, वो जो थे, वो अपने लेखक थे, उनको क्वाइट क्लियरली देख पा रहे थे और वो खुद खुद ब खुद ही अपने से कह रहे थे कि आज तो मेरा डिनर जो है वो रेडी बैठा है, पर पहले मुझे देख लेने दो कि ये चेयर की जो क्लैटरिंग आवाज़ है Somehow, wild animals are less afraid of beings than they are of pieces of furniture like chairs and tables.
वो क्या है?
अब यहाँ पे बताते हैं हमारे लेखक कि मैंने देखा है कि जो वाइल्ड एनिमल्स जो होते हैं, जो जंगली जो प्राणी होते हैं, वो इंसानी इंसानों से तो ज़्यादा डरते नहीं, पर वो फर्नीचर पीसेस जो होते हैं, फर्नीचर वर्क्स जो होते हैं, जैसे कि आप चेयर ले लो, टेबल ले लो, तो इन सारी चीज़ों की आवाज़ से वो काफ़ी ज़्यादा डरते हैं, ऐसा मैंने देखा है। I have seen circus men managing a whole menagerie with nothing more than a chair. यहाँ पे वो बोलते हैं कि मैं जब सर्कस में जाता हूँ तो मैंने देखा हुआ है कि सर्कस में जो सर्कस मैन खेल दिखाते हैं वाइल्ड एनिमल्स के साथ, वो खेल को वो लोग चेयर की मदद से या फिर टेबल की मदद से करते हुए मैंने उनको देखा है। तो यानी कि जो सर्कस मैन होते हैं वो काफ़ी एफिशिएंटली जो वाइल्ड एनिमल्स हैं उनको चेयर और टेबल से ट्रीट करते हैं, ऐसा मैंने देखा है। God gives us such recollections in order to save us at critical moments. यहाँ पे जो लेखक है वो बोलते हैं कि जो भगवान है, जो ईश्वर है, वो हमें काफ़ी सारे रिकलेक्शंस देते हैं ताकि हम अपने आप को क्रिटिकल मोमेंट्स में बचा सकें। And as the tiger stood observing me and watching the chair, और जैसे कि वो टाइगर वहीं पे खड़ा था, वो मुझे ऑब्जर्व कर रहा था और मुझे देख रहा था, मुझे भी देख रहा था और वो चेयर को भी देख रहा था। I put out my hands and with desperate strength drew the table towards me. अब यहाँ पे हुआ क्या कि जो हमारे लेखक थे उन्होंने काफ़ी ज़ोर से, काफ़ी अपना दम लगा के वो जो चेयर थी वो अपनी तरफ खींच ली। एंड ऑल्सो द स्टूल, और जो स्टूल था उसको भी उन्होंने अपनी तरफ खींच लिया। I sat with my back to the corner, वो एक कॉर्नर पे बैठ गए बैक की तरफ, wedged it nicely with the corner, और उन्होंने क्या किया कि एक घेरा बना लिया चेयर और टेबल का अपने आसपास। I sat under it and the stool walled up another side, यानी कि उन्होंने जो स्टूल था वो दूसरी तरफ से एक वॉल की तरह एक घेरा बना लिया था उन्होंने स्टूल से। While I dragged the table down a lot of things fell off it. जब वो जो टेबल था, वो लेखक जो टेबल खींच रहे थे, तब बहुत सारी चीज़ें नीचे गिर गई जो टेबल के ऊपर थी।
A table lamp a long knife and pins. यहाँ पे बताया गया है कि जो टेबल था उसके ऊपर एक टेबल लैम्प था, वो भी नीचे गिर गया। एक लंबा सा चाकू था, वो भी नीचे गिर गया और जो छोटी छोटी पिन्स होती है वो भी नीचे गिर गई। From my shelter I peeped at the tiger who was also watching me with interest. अब वहाँ पे जो शेल्टर उन्होंने जो घेरा बना के रखा था उसमें से वो थोड़ा सा बाहर झांक के देखते हैं कि टाइगर करना क्या चाहता है। और वो टाइगर जो था वो भी ये जो हमारे लेखक था उनको काफ़ी इंटरेस्ट के साथ, काफ़ी दिलचस्पी के साथ देख रहा था। Evidently he didn't like his meal to be so completely shut off sight. अब यहाँ पे जो टाइगर था उसको बिल्कुल पसंद नहीं आया क्योंकि उसकी मील जो थी, उसकी जो डिनर थी वो घेरा लगा के बैठी थी और उस घेरे को हटाने के लिए टाइगर को काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी। So he cautiously advanced a step or two, making a sort of rumbling noise in his throat. तो यहाँ पे जो हमारे टाइगर थे वो एक या दो स्टेप आगे बढ़ते हैं और एक पर्टिकुलर टाइप का आवाज़ बनाते हैं अपनी थ्रोट में से, रम्बलिंग आवाज़, एकदम खरखराता हुआ आवाज़ बनाते हैं अपने थ्रोट में से, which seemed to shake up the little station house. और वहाँ पे जो उनका स्टेशन हाउस था वो थोड़ा सा शेकअप हो गया, ऐसे वो जो ऑथर थे उनको लग रहा है। My end was nearing. Author को लग रहा था कि मेरा अंत नज़दीक आ रहा है। I really pitied the woman whose lot it was to have become my wife. अब यहाँ पे वो बोलते हैं हमारे लेखक कि मुझे उस लड़की पे बहुत ज़्यादा दया आती है कि जो मेरी वाइफ बनने वाली थी, जो मेरी फियांसे थी। I held up the chair like a shield and flourished it. यहाँ पे वो बोलते हैं कि जो चेयर थी वही मेरा आखिरी जो रास्ता था बचने के लिए वो साबित हो रही थी, इसलिए मैंने उसे एक कवच की तरह अपने सामने रखा हुआ था। And the tiger hesitated and fell back a step or two. और जो टाइगर था वो थोड़ा सा हेजिटेट हो जाता है और थोड़ा सा एक और दो स्टेप पीछे चला जाता है। Now once again we spent some time watching for each other's movement. थोड़े ज़्यादा टाइम के लिए, यानी कि आगे थोड़े समय के लिए हम दोनों एक दूसरे को देखते हुए ही हमारा जो टाइम था वो स्पेंड कर रहे थे। हम दोनों एक दूसरे की जो हलन चलन थी वही देख रहे थे। I held my breath and waited. मैंने अपनी सांस रोक के थोड़ा सा वेट किया। The tiger stood there fiercely waving his tail which sometimes struck the side walls and sent forth and thud. तो यहाँ पे जो हमारा खूंखार टाइगर था वो तो काफ़ी बिंदास तरीके से, काफ़ी ऐसे मज़े से पूरे घर में घूम रहा था। और तो और वो जो अपनी टेल थी वो भी इधर से उधर, इधर से उधर घूम रहा था, इसीलिए उसकी टेल काफ़ी जगह पटक रही थी। तो उस टेल के पटकने के कारण एक दबी हुई सी, एक काफ़ी ज़्यादा दबी हुई सी आवाज़ आ रही थी। He suddenly crouched down without taking his eyes off me.
तो यहाँ पे अब जो हमारा शेर था वो घुटनों के बल नीचे बैठ जाता है और फिर वो मुझे देखने लगता है, यानी कि वो मुझसे, मुझ पर से अपनी आँखें नहीं हटाता। And scratched the floor with his claws, और अपने जो क्लॉज थे उसको वो स्क्रैच कर रहा था, यानी कि कहीं ना कहीं शार्पन कर रहा था। He is sharpening them for me. ये जो लेखक होता है वो बोलता है कि मुझे लग रहा था कि वो अपने जो नेल्स था वो मेरे लिए शार्पन कर रहा है। I told my self, मैंने खुद को बताया। The little shack had already acquired the smell of a zoo. It made me sick. यानी कि जो मेरा घर था उसमें काफ़ी ज़्यादा गंदी जो मुझे बू आ रही थी, क्योंकि मुझे ज़ू जैसी वहाँ पे फीलिंग आने लगी थी, क्योंकि वहाँ पे एक टाइगर बैठा हुआ था और उसी के कारण मुझे थोड़ा अनईजी फील हो रहा था, थोड़ा सा सिक फील हो रहा था। The tiger kept scratching, the tiger kept scratching the floor with his four paws, यानी कि जो टाइगर अपने जो आगे के पंजे होते हैं उससे वो फ्लोर को स्क्रैच कर, कर रहा था continuously. It was the most hideous sound you could think of. वो बताते हैं कि वो बहुत ही ज़्यादा गंदा सा आवाज़ था। आपने कई बार देखा होगा कि, अ, you know जो ब्लैक बोर्ड होता है उस पर अगर आप कभी कभार नेल्स जो होते हैं वो घिसोगे तो कितना गंदा आवाज़ आएगा। तो उसी टाइप का शायद इधर भी जो हमारे लेखक हैं उनको आवाज़ सुनाई दे रहा है, एकदम गंदा सा हिडियस एकदम साउंड उनको उस टाइम पे आ रहा था जो उनको बिल्कुल नहीं पसंद था। चलिए आगे चलते हैं। ओके, तो यहाँ पे हमें दी गई है एक्टिविटी थ्री। तो चलिए हम एक्टिविटी थ्री जो है हमारी सॉल्व कर लेते हैं। तो चलिए अब हम सॉल्व करते हैं मैच द फॉलोइंग। यहाँ पे हमें दिया गया है match words in the column A with the meanings in column B. तो यानी कि यहाँ पे हमें कॉलम ए जो है उसमें वर्ड्स दिए गए हैं और हमें उन, उनके मीनिंग्स से उनको मैच करना है। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। फर्स्ट वर्ड हमें दिया गया है मडल्ड। तो मडल्ड जो था है, मडल्ड का मीनिंग होता है कंफ्यूज्ड और बिविल्डर्ड। ओके, तो उससे हम इसको मैच कर देंगे। ठीक है, हो गया मैच। चलिए अब दूसरा देख लेते हैं। सेकंड हमें दिया गया है स्टारलेट। तो स्टारलेट का मीनिंग होता है लिट बाय स्टार्स, तो उसको उससे मैच कर लेते हैं। यस, बाद में हमें थर्ड जो है नंबर उसमें दिया गया है वेगिंग। तो वेगिंग का मतलब होता है moving rapidly to and fro, तो उससे मैच कर लेते हैं सेकेंड ऑप्शन। फिर ग्लीमिंग दिया गया है, ठीक है, फोर्थ नंबर में हमें ग्लीमिंग दिया गया है। ग्लीमिंग का मीनिंग क्या है? तो ग्लीमिंग का मीनिंग होता है शाइनी और पॉलिश्ड, तो ऑप्शन ए से मैच कर लीजिए इसको। थोड़ा सा मेसी हो गया है बट आप समझ जाइएगा, ठीक है। बाद में क्लैटरिंग दिया गया है हमें फिफ्थ नंबर में, तो क्लैटरिंग का जो ऑप्शन आई है वो हमारा राइट आंसर बन जाएगा, लास्ट ऑप्शन।
A loud rattling sound as hard objects falling or striking with each other. बाद में हमें दिया गया है मेनागरी। तो मेनागरी जो हमें दिया गया है हमें सिक्स्थ नंबर में, उसका एच ऑप्शन जो है वो राइट हो जाएगा, a collection of wild animals kept privately और for the public to see. तो चलिए उसको उससे मैच कर लेते हैं, कलेक्शन ऑफ वाइल्ड एनिमल्स, ठीक है। बाद में हमें दिया गया है रम्बलिंग। तो रम्बलिंग का जो मीनिंग होता है वो हमारा निकल के आता है option D, deep and echoing sound. तो चलिए उससे मैच कर लेते हैं उसको, डीप एंड इकोइंग साउंड। बाद में हमें दिया गया है क्लॉ। तो क्लॉ जो हमें एट नंबर में दिया गया है उसका आंसर आ जाएगा curved and pointed nails of some mammal. तो उसको इससे मैच कर लो। और बाद में हमें लास्ट नंबर दिया गया है हिडियस। तो जो नाइन्थ नंबर है उसका ऑप्शन ई जो है वो हमारा आंसर बन जाएगा अगली। चलिए इसको भी हमने मैच कर दिया। थोड़ा सा मैसी हो गया है, ठीक है, आप समझ जाइएगा क्योंकि इसमें जो है मुझे मैच करने का थोड़ा सा रहा नहीं, तो समझ जाइएगा आप, ठीक है। तो चलिए अब मैं एक बार आपको सारे जो मैच द फॉलोइंग थे उसके आंसर्स बता देती हूँ, तो आप चेक कर लीजिए। फर्स्ट जो हमारा नंबर है उसमें आएगा ऑप्शन जी, सेकंड में ऑप्शन सी, थर्ड में ऑप्शन बी, फोर्थ में ऑप्शन ए, फिफ्थ में ऑप्शन आई, सिक्स्थ में ऑप्शन एच, सेवेंथ में ऑप्शन डी, एट्थ में ऑप्शन एफ और नाइन्थ में ऑप्शन ई। ओके, तो ये था हमारा मैच द फॉलोइंग। चलिए अब मूव ऑन करते हैं हमारे सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक की तरफ जो है क्वेश्चन आंसर्स। तो चलिए मैं आपको सारे क्वेश्चन आंसर्स एक के बाद एक सॉल्व करवा देती हूँ। तो चलिए अब हमें जो दूसरी एक्टिविटी दी गई है उसमें जो क्वेश्चन आंसर्स हमें दिए गए हैं उसको हम एक दफ़ा डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, what word has the author used to describe the moment. Author ने कौन सा वर्ड बोला था लेसन में मोमेंट को डिस्क्राइब करने के लिए? तो उसका आंसर हमारा बन जाता है the author has used the word muddled to describe the moment. Muddled यानी कि काफ़ी अव्यवस्थित फील करना, काफ़ी कंफ्यूज्ड फील करना, घबरा जाना, उसी को हम मडल्ड बोलते हैं। तो चलिए अब क्वेश्चन टू की तरफ मूव ऑन करते हैं। Why has he used this describing word और एडजेक्टिव? उन्होंने ये मडल्ड वर्ड क्यों यूज़ किया?
उसका आंसर बनता है he has used this adjective to describe the confused moment. When he opened his eyes and saw at the door, he found a tiger pushing himself in. The writer couldn't believe this. He thought he must be dreaming. Thus, to describe his confused state of mind, the writer has used this word. यानी कि राइटर ने ये वर्ड अपने कंफ्यूज्ड स्टेट ऑफ माइंड को डिस्क्राइब करने के लिए यूज़ किया है। तो चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ मूव ऑन करते हैं। तो चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री दिया गया है which two statements suggest that the narrator is sure tiger is going to kill him. इसका आंसर हमारा बन जाता है the statements that suggest that the narrator is sure the tiger is going to kill him are first number, I understood that my fertilizer company would have to manage without my lectures. Second, my dinner is there ready but these words are put in the mouth of the tiger. तो ये दो जो स्टेटमेंट है वो सजेस्ट करते हैं कि ऑथर को कहीं ना कहीं लग रहा था कि टाइगर उसे आज मार देगा। फिर क्वेश्चन नंबर फोर में हमें दिया गया है how was the tiger approaching his prey. तो उसका आंसर हमारा बन जाता है the tiger was approaching his prey wagging his tail and growling. वो अपनी पूंछ जो थी उसे हिला रहा था और गुर्रा रहा था। तो ये बन जाते हैं हमारे आंसर्स क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर के। चलिए अब हम दूसरे पार्ट पे मूव ऑन करते हैं। तो चलिए अब हम पैराग्राफ टू के अंदर जो क्वेश्चन आंसर हमें दिए गए हैं वो कर लेते हैं। क्वेश्चन हमें पूछा गया है रिफर टू पैराग्राफ टू में से God gives us such recollections in order to save us at critical moments. To what recollections does the narrator refer? तो उसका आंसर बन जाता है with the above given sentence the narrator refers to the recollection of the circus man managing a whole menagerie with just a chair, because from this recollection he gets the idea that he can also manage the tiger with the chair. अब यहाँ पे हमें दिया गया है एक sentence, I really pitied the woman whose lot it was to have become my wife. Option A में हमें क्वेश्चन पूछा गया है who is the woman to be pitied. तो हमारा आंसर बन जाता है the narrator's own wife is the woman to be pitied. बाद में दिया गया है हमें दूसरा question why is she to be pitied. तो हमारा आंसर बन जाता है she is to be pitied because in the encounter with the tiger there is no hope left for the writer to survive any longer. तो ये हो जाते हैं हमारे पैराग्राफ टू के क्वेश्चन आंसर्स। चलिए अब एक बार क्वेश्चन थ्री देख लेते हैं। How did the narrator use the furniture to his advantage? The narrator drew the table and the stool towards him. He sat with his back to the corner and got the table wedged in nicely with the corner. He sat under it and the stool walled up another side. Thus the narrator used the furniture to his advantage. तो ऐसे उन्होंने उसको एडवांटेज की तरह यूज़ किया।
यहाँ पे अब हमें दिया गया है refer to paragraph three. First number में हमें एमसीक्यू पूछा गया है, उसका आंसर ऑप्शन सी सस्पेंस होगा। सेकंड नंबर में हमें क्वेश्चन पूछा गया है comment on the narrator's feeling when he says it was the most hideous sound you could think of. Answer हमारा बन जाता है the tiger started scratching the floor. The writer collected the impression of that sound of tiger scratching the floor with his four paws was the most hideous sound. तो ये बन जाते हैं हमारे पैराग्राफ थ्री के क्वेश्चन आंसर।
चलिए अब वापस आ जाते हैं हमारे टेक्स्ट बुक पे और Activity number five part two जो है tiger's claw का, उसको हम शुरू करते हैं।
चलिए अब tiger's claw के नेक्स्ट पार्ट पे move on.
All of a sudden he sprang up and flung his entire weight on this lot of furniture. अब जिस फर्नीचर के नीचे जो हमारे नैरेटर जो थे, हमारे जो ऑथर थे, वो बैठे थे, उसी फर्नीचर के ऊपर जो टाइगर था, जो शेर था, उसने ज़ोर से जंप कर लिया। I thought it would be reduced to match wood. मुझे तो लगा कि मैं माचिस की तीली जितना रिड्यूस होके रह जाऊंगा। But fortunately your railways have a lot foresight and chose the heaviest timber for their furniture. पर शायद मुझे लगता है कि टिम ये जो हमारी जो रेलवे रेलवेज जो थी, उनको शायद पता था कि ऐसी चीज़ें होने वाली हैं मेरे साथ, इसलिए उन्होंने सबसे बेस्ट क्वालिटी का टिम्बर का फर्नीचर बनवाया था मेरे घर पे, और that saved मी, और उसी फर्नीचर ने मुझे बचा लिया। The tiger could do nothing more than perch himself on the roof of the table and hang down his paws. He tried to strike me down, but I paired with a chair and stool. अब यहाँ पे होता क्या है कि वो जो टाइगर जो था, वो जो शेर था, वो उस टेबल के ऊपर, उस स्टूल के ऊपर तो चढ़ गया था और वो कहीं ना कहीं नैरेटर को पकड़ने की कोशिश कर रहा था और अपना पूरा जो वज़न था उसने वो फर्नीचर के पीस पे रखा हुआ था। तो यहाँ पे हुआ क्या कि वो काफ़ी ज़्यादा कोशिश कर रहा था कि वो नैरेटर को थोड़ी सी चोट पहुँचा सके, पर नैरेटर ने दोनों ही साइड से चेयर और स्टूल को ऐसा जमा कर रखा था कि जो शेर था वो अंदर कहीं से भी घुस नहीं पा रहा था, यानी कि नैरेटर काफ़ी सेफ रह, रह रहे थे स्टूल और टेबल की वजह से। The table rocked under him. I felt smothered. I could feel his breath on me. अब यहाँ पे हुआ क्या कि वो जिस टेबल के नीचे, जिस स्टूल के नीचे वो बैठे थे रॉक करके एकदम फंसा के, वो ठीक फील कर रहे थे, यानी कि सेफ फील कर रहे थे। पर हुआ क्या कि उनको उस टाइगर की जो ब्रीथ थी वो फील होने लगी, कहीं ना कहीं उनको टाइगर की सांसें जो थी वो सांसें महसूस होने लगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। He sat completely covering the top. अब ये जो टाइगर था उसने कम्प्लीटली जो टॉप था उसको कवर कर लिया था और वहीं पे वो घेरा लगा के बैठा हुआ था। And went on shooting his paws in my direction. और अपने जो पॉज था, पॉज यानी कि जो पंजे थे वो अपने मेरे डायरेक्शन में वो डाल रहा था। He would have scooped portions out of me for his use. तो यहाँ पे बोलते हैं हमारे जो नैरेटर है वो कि अगर वो चाहता अगर थोड़ी सी भी जगह हम मेरे और उसके बीच में रह जाती और अगर वो मुझे पकड़ लेता तो शायद वो मेरा जो मांस है, मेरा जो फ्लैश है, उसको स्कूप आउट कर लेता है। जैसे कि आपने आइसक्रीम के डब्बों में देखा होगा तो आइसक्रीम के डब्बों में से भी एक स्कूप निकाल के आपको देते हैं। तो यहाँ पे ऐसा बोला गया है he would scooped out portions out of me, यानी कि वो मेरा कुछ पोर्शन उस टाइम पे स्कूप करके चला जाता अगर हम दोनों के बीच में डिस्टेंस नहीं होता तो। But fortunately I sat right in the corner a hair's breadth out of his reach. यहाँ पे बोला गया है कि पर मैं कॉर्नर पे ऐसा जम के बैठा था कि वो टाइगर मेरे पास एक बाल की दूरी से दूर था, यानी कि एक इंच की दूरी आप बोल सकते हो, काफ़ी कम नज़दीकी उन दोनों के बीच में रही थी। तो हमारे जो नैरेटर थे वो काफ़ी ज़्यादा चिंतित थे कि अब आगे क्या होने वाला है। He made vicious sounds and wriggled over my head. यहाँ पे हुआ क्या कि वो वो जो टेबल के नीचे बैठे थे तो टेबल के ऊपर टाइगर था, इसलिए यहाँ पे बोला गया है कि वो व्रिगल कर रहा था, घूम रहा था उनके सर के ऊपर, और काफ़ी अजीबोगरीब, काफ़ी खतरनाक जो आवाज़ें बोलते थे, बोलते हैं हम, वो भी निकाल रहा था। He could have knocked the chair to one side and dragged me out if if he had come down, but somehow the sight of chair seemed to worry him for a time. अगर वो चाहता, यहाँ पे नैरेटर बोलते हैं कि अगर वो चाहता तो वो उस टेबल पे से नीचे उतर के वो चेयर को थोड़ा सा हिला डुला के हटा के मुझे बाहर निकाल सकता था, पर कहीं ना कहीं उसको जो चेयर थी उसका थोड़ा सा डर था, इसीलिए वो मेरे पास आने से डर रहा था। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। He preferred to be out of its he preferred to be out of its reach. और वो कहीं ना कहीं ऐसा सोच रहा था कि आज मैं उसके हाथ नहीं लगने वाला, मैं उसकी आउट ऑफ रीच हूँ। This battle went on for a while. ये हमारे जो नैरेटर है वो बोलते हैं कि ये जो हमारे बीच में जो युद्ध था, हमारे बीच में जो घमासान बैटल हो रही थी, वो थोड़े टाइम के लिए चलती रही। I can not say how long, पर मैं बता नहीं सकता प्रिसाइजली कि कितने टाइम तक, कितने लंबे समय तक ये जो हमारी जो युद्ध था वो चलता रहा। Time had come to a dead stop in my world. यहाँ पे जो हमारे जो नैरेटर है वो बोलते हैं कि अब वो समय आ गया था जब मेरा डेड स्टॉप आ जाए, यानी कि अब वो समय आ गया था जब मैं मरने वाला था। मुझे ऐसा लग रहा है कि अब मेरे वर्ल्ड, मेरे आजू बाजू का वर्ल्ड को मैं वापस नहीं देख पाऊंगा, मेरे वर्ल्ड में एक डेड स्टॉप आ गया है। He jumped down and walked the about the table looking for a gap. यहाँ पे जो हमारे शेर थे उन्होंने जंप किया और थोड़ा सा वॉक किया और फिर वो गैप की गैप की खोज में निकल पड़े, यानी कि वो कहीं ना कहीं गैप को ढूंढ रहे थे ताकि वो शेर जो है वो नैरेटर को बाहर निकाल सके।
I rattled the chair a couple of times, but very soon it lost all its terror for me, for him. तो यहाँ पे हुआ क्या कि जो हमारे नैरेटर है उन्होंने कई बार जो चेयर थी उसको हिलाया कपल ऑफ टाइम्स, पर बाद में क्या हुआ कि शेर को, शेर के मन में जो चेयर के लिए डर था वो कहीं ना कहीं गुम गया। तो यानी कि अब शेर को चेयर से डर नहीं लग रहा था, उसको उससे कोई खतरा महसूस नहीं हुआ। He patted the chair and found that it was inoffensive. अब यहाँ पे जो हमारे शेर थे उन्होंने वो जो चेयर थी उसको थोड़ा सा थपथपाया, उसको थोड़ा ऑब्जर्व करने की कोशिश की, तो उसको थोड़ा पैट किया तो शेर को तो लगा कि ये चेयर में तो कुछ नहीं, ये तो मुझे लगता है कि ये एकदम इनऑफेंसिव है, यानी कि इससे मुझे कोई खतरा नहीं है। At the, at this discovery he tried to hurl it aside. और जैसे ही उसको पता चला कि ये चेयर मेरे लिए हार्मलेस है, उसने उसको हटाने की कोशिश की। But I was too quick for him. I swiftly drew it towards me and wedged it tight into the arc of the table and stool protected me on other, on other side. पर जैसे ही वो उस जो टे-, वो, वो जो चेयर है उसको हिलाने की कोशिश करता है, मैं बहुत ही ज़्यादा जल्दी से मैंने जो मेरी जो चेयर थी उसको मेरे तरफ खींचा और उसको एकदम से जमा लिया और पूरा एक घेरा बना लिया फिर से, ताकि वो जो टाइगर है वो मेरे पास ना पहुंच सके। और दूसरी साइड को मैंने स्टूल भी रख लिया था, तो दूसरी साइड से मुझे जो स्टूल था वो भी प्रोटेक्ट कर रहा था। यानी कि ये जो हमारे नैरेटर है उन्होंने अपने आसपास एक ऐसी, अ, you know furniture से एक ऐसी घेरा बना लिया था, एक ऐसी फेंसिंग कर ली थी कि टाइगर जो है वो कहीं ना कहीं नैरेटर को पकड़ नहीं पा रहा था। I was more or less in a stockade made of legs of furniture. वो बोलते हैं कि मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं थोड़ा जेल टाइप्स मुझे लग रहा था, लेग्स ऑफ फर्नीचर यानी कि फर्नीचर के बीच में जो you know घेरा बना के रखा था मैंने, मुझे एकदम स्टॉकेट जैसा लग रहा था। He sat up on his haunches in front of me wondering how best to get him. अभी यहाँ पे जो टाइगर था वो तो वही सोच रहा था कि कैसे, कैसे मैं इस नैरेटर को, कैसे मैं इस ह्यूमन बीइंग को उसके किले से, उसके मैन मेड किला जो है उसने फर्नीचर से बनाया, उससे मैं इसको कैसे बाहर निकालूं। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या ये नैरेटर को बाहर निकाल पाता है? चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। Now the chair, table and stool had formed a solid block. यहाँ पे हुआ क्या कि जो चेयर एक साइड पे लगाई थी उन्होंने, उनके उन, वो स्टूल के नीचे बैठे थे और दूसरी साइड पे उन्होंने टेबल भी रखा हुआ था। तो इन तीनों चीज़ों के कारण एक सॉलिड ब्लॉक जैसा बन गया था जिसको तोड़ना एकदम ही मुश्किल सा था, इसलिए उन्होंने इसको सॉलिड ब्लॉक नाम दिया है।
With me at their heart and they could withstand all his tricks. He scrutinized my arrangement with great interest, espied a gap and thrust his paw in. अब यहाँ पे हुआ क्या कि जो टाइगर था वो काफ़ी you know interest से गैप की तलाश में था। तो हुआ क्या कि उसको एकदम से ही एक गैप नज़र आई। तो उसने क्या किया कि उसने अप, अपना जो पंजा था वो उस गैप के थ्रू नैरेटर की तरफ बढ़ाया। नैरेटर तो डर जाएगा। It it dangled in my eyes, तो यानी कि वो मेरे आईज जो थी उसके ऊपर से ही पसार हुआ। With the curved claws opening out towards me, जो क्लॉज थे वो मेरी तरफ ही ओपन हो रहे थे, मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा था। I felt very angry at the sight of it, पर बाद में मुझे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ गया जब मैंने ये सब देखा। Why should I allow the offensive to be developed all in his own way? अब वो खुद को ही बताने लगे कि क्यों मैं किसी को अपनी मनमानी करने दूँ, वो मेरे घर में आया है, वो अपनी मनमानी कैसे कर सकता है। I felt very indignant. The long knife from the station master's table was lying nearby. अभी हुआ क्या कि ये जो हमारे जो नैरेटर थे उनको वो लॉन्ग चाकू जो है वो दिखता है। मैंने पहले आपको बताया था कि टेबल पे से बहुत सारी चीज़ें गिर गई थी, उसके साथ साथ वो चक्कू भी गिर गया था। तो चक्कू जो गिरा स्टेशन मास्टर के टेबल पर से वो नैरेटर के पास में ही था, नियर बाय था। I picked it up and drove it in. अब यहाँ पे हमारे नैरेटर ने एक साहसी काम किया। उन्होंने क्या किया तो वो जो चाकू था उसको उन्होंने उठा लिया और जो टाइगर का जो क्लॉ था उसमें उस, उन्होंने उस चाकू को घुसा दिया। He withdrew his paw maddened by pain. अब यहाँ पे क्या हुआ कि वो जो अपना पंजा था उसे वापस ले लेता है टाइगर, क्योंकि उसको चक्कू के घाव से बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा था और वो पागल हुआ जा रहा था पेन के कारण। He jumped up and nearly brought down the room. वो इतना ज़्यादा जंप करने लगा, उसको इतना ज़्यादा दर्द हो रहा था और उसके जंप करने से मुझे तो ऐसा लग रहा था जैसे कि पूरी धरती कांप रही हो, मेरा पूरा रूम कांप रहा हो। And then tried to crack to bits the entire stockade. फिर तो उसने जोरदार ट्राई किया मेरे पूरे स्टॉकेट को गिराने का। He did not succeed, पर वो जो मेरे स्टॉकेट को गिराने में सक्सीड नहीं रहा, उसको सक्सेस मेरे स्टॉकेट में गिराने में नहीं मिली। He once again thrust his paw in. उसने फिर एक बार, उसने फिर एक बार मुझ पे हमला करने की कोशिश की और उसने फिर एक बार मेरी तरफ अपना पंजा बढ़ाया। I employed the knife to good purpose and cut off a digit with the claw on it. यहाँ पे जो हमारे नैरेटर हैं उन्होंने बोला कि मैं अपनी रक्षा करना चाहता था, इसीलिए मैंने नाइफ को गुड पर्पस के लिए यूज़ किया और टाइगर का जो क्लॉज था उसके जो नाखून थे उसके थोड़े हिस्से मैंने काट दिए। It was a fight to the finish, it was a fight to finish between him and me. तो यहाँ पे वो बोलते हैं कि मेरे, मेरे पास तो उस टाइम पे कोई ऑप्शन ही नहीं बचा था, या तो मुझे खुद को डिफेंस करना होता या फिर मुझे उसके हाथों मरना होता। तो यानी कि मुझे डू और डाई की वो हमारे जो नैरेटर है वो बोल रहे हैं कि मेरे साथ उस टाइम डू और डाई वाली सिचुएशन हो गई थी।
He returned again and again to the charge and I cut out, let me confess, three claws before I had done with him. वो जो हमारे नैरेटर है वो यहाँ पे कन्फेस करना चाहते हैं कि वो बार बार अपने पंजे उनकी ओर बढ़ा रहा था, तो इसलिए उन्होंने तीन जो उसके क्लॉज थे वो काट दिए, यानी कि तीन नाखून काट दिए। I had done with him, I had become as bloodthirsty as he. मैं भी उसके जितना ही खून का प्यासा हो गया था उस टाइम पे। Those claws mounted on gold are hanging around the necks of my daughters. वो बोल रहे हैं कि जो क्लॉज मैंने उस टाइम पे काटे थे उस शेर के, जो शेर के जो you know nails होते हैं, वो मेरी डॉटर का जो नेकलेस है ना उसमें मैंने जड़वाए हैं। गोल्ड के जो नेकलेस है उसमें मैंने वो जो क्लॉज है उनको जड़वा दिया है। You can come and see them if you like some time. अब यहाँ पे वो आपको इनविटेशन दे रहे हैं कि अगर आप चाहें तो मेरे घर पे आके ये जो नेल्स है वो देख सकते हैं। तो अगर आप चाहें तो आप ये जो हमारे नैरेटर हैं उनके घर पे जाके देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे फ़ोटो दिखाया गया है आपको, काफ़ी भयानक जो है, देखिए कितने शार्प है टाइगर के नेल्स यहाँ पे दिखाया गया है। ओके, तो अब यहाँ पे आ गए हैं हम Activity 6 की तरफ। Activity 6 हमें दी गई है match words in A with their meanings in B and then use them in your sentence. चलिए अब हम मैच ए विथ बी जो है हमारा वो सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे हमें फर्स्ट वर्ड दिया गया है फोरसाइट, तो यानी कि उसका ऑप्शन हमारा बन जाता है ऑप्शन सी इनसाइट और प्रेजुडाइस। चलिए उसको मैच कर लेते हैं। देखिए हो गया मैच, ठीक है। बाद में हमें सेकंड नंबर में दिया गया है टिम्बर, तो टिम्बर जो है सेकंड हमारा नंबर है, उसका ऑप्शन ई जो है आंसर बन जाता है wood prepared for use in building and carpentry, तो उसके साथ हम इसको मैच करेंगे। फिर हमें थर्ड नंबर में दिया गया है हंचेस, तो हंचेस का मीनिंग होता है सैट, टू सिट। ओके हो गया, ठीक है। फिर हमें दिया गया है पॉटर, फोर्थ नंबर में हमें क्या दिया गया है, फोर्थ नंबर में दिया गया है पॉटर, तो उसका मीनिंग होता है गेट कीपर, तो गेट कीपर के साथ उसको मैच कर देते हैं। यस। बाद में माउंट, लास्ट हमें दिया गया है माउंट, तो उसका option D to climb answer हो जाएगा। चलिए एक बार फिर से मैं बता देती हूँ सारे जो हमारे मैच हैं उनके आंसर्स। फर्स्ट में आएगा ऑप्शन सी, सेकंड में आएगा ऑप्शन ई, थर्ड में आएगा ऑप्शन ए, फोर्थ में आएगा ऑप्शन बी, फिफ्थ में आएगा ऑप्शन डी। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे मैच द फॉलोइंग कंप्लीट होते हैं। ओके व्यूअर्स, तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, बाकी का हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, एनिमेशन में काफ़ी देर लगी थी, अपने फ्रेंड्स के साथ आप इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और उसके बाजू में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा। Bye bye.